नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं।
नहाय खाय के साथ छठ महापर्व शुरू। लोक आस्था का महापर्व छठ पूजा की शुरुआत नहाय खाय के साथ शुरू हो गई है। बता दें, छठ पूजा को लेकर घरों से लेकर बाजार तक में लोगों का उत्साह देखने को मिल रहा है। नहाय खाय में व्रती सुबह नदी या तालाब में स्नान करके नया अरवा चावल का भात और चना दाल और कद्दू की सब्जी बनाती हैं। हालांकि कोरोना संक्रमण को देखते हुए ज़्यादातर व्रती इस बार भी घर में ही स्नान करके कद्दू भात बना रही हैं। बता दें, यह भोजन सेंधा नमक से बनाया जाता है। ऐसी मान्यता है कि नहाय खाय के दिन भगवान सूर्य को कद्दू भात का पहला भोग अर्पित किया जाता है। इसके बाद व्रती खरना के साथ छत्तीस घंटों का महानिर्जल व्रत करती है। अस्पतालों में दिख रहा ठंड का असर। मौसम में लगातार बदलाव के बाद ठंड बढ़ने लगी है। रांची का तापमान तेरह डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया है। इसके बाद अस्पतालों में मौसमी बीमारी के मरीजों की संख्या भी बढ़ने लगी है। रिम्स में वायरल बुखार के मरीज बड़ी संख्या में दिख रहे हैं। पोस्ट कोविड मरीजों के बाद अधिकतर मरीज वायरल बुखार के ही भर्ती हैं। बता दें, मेडिसिन ओ पी डी में भी साठ प्रतिशत मरीज मौसमी बीमारी को लेकर पहुंच रहे हैं। पारा शिक्षकों के अस्थायीकरण पर उनतीस दिसंबर को घोषणा। पारा शिक्षकों को बिहार की तर्ज पर अस्थायी करने पर उनतीस दिसंबर को घोषणा होगी। इसे लेकर झारखंड में बिहार की नियमावली हूबहू लागू की जाएगी। सोमवार को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की अध्यक्षता में स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग में हुई बैठक में बिहार की तर्ज पर राज्य में तैयार की गई पारा शिक्षक के सेवा शर्त नियमावली के ड्राफ्ट पर विस्तृत चर्चा के बाद इस पर सहमति बनी। साथ ही इस ड्राफ्ट को पारा शिक्षकों के प्रतिनिधियों के समक्ष रखने का निर्णय लिया गया ताकि बाद में इस पर कोई विवाद न हो। बता दें, छठ पूजा के बाद इसे पारा शिक्षकों के प्रतिनिधिमंडल के समक्ष रखा जाएगा। सहाय योजना से जोड़े जाएंगे नक्सल प्रभावित पाँच जिलों के सत्तर हजार युवा। राज्य के नक्सल प्रभावित पाँच जिलों के सत्तर हजार युवक युवतियों को खेल से जोड़ने की रूपरेखा तैयार की गई है। सहाय योजना का प्रस्ताव युवा खेलकूद एवं संस्कृति विभाग ने तैयार किया है। बता दें, योजना प्राधिकार समिति की मंजूरी के बाद इसे कैबिनेट की बैठक में रखा जाएगा। इसके तहत खूंटी, पश्चिमी सिंहभूम, गुमला, सरायकेला और सिमडेगा के ग्राम पंचायत स्तर पर चौदह से उन्नीस वर्ष के युवक युवती का खिलाड़ियों के रूप में निबंधन कराने का प्रस्ताव है।
दो माह में पहले की तरह सामान्य हो जाएगी रेल सेवा। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा है कि दो माह में देश में ट्रेनों का परिचालन सामान्य हो जाएगा। इसके लिए राज्य सरकारों से बातचीत चल रही है। वैष्णव चक्रधरपुर रेल मंडल के अधीन झारसुगुड़ा में रेल अधिकारियों और जनप्रतिनिधियों के साथ बैठक के बाद मीडिया से बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि विश्वव्यापी कोरोना महामारी के बाद अब धीरे धीरे स्थिति सामान्य हो रही है। उन्होंने कहा कि बैठक का मुख्य उद्देश्य यहां के जनप्रतिनिधियों द्वारा भेजे गए मांग पत्र पर हुई कार्रवाई की समीक्षा था। झारखंड के सरकारी स्कूलों के शिक्षक बोरिया बेचने को हुए मंजूर। झारखंड के सरकारी स्कूलों के शिक्षक अब जल्द ही बोरिया बेचते नजर आएंगे। दरअसल झारखंड सरकार की ओर से राज्य के सभी सरकारी स्कूलों के शिक्षकों के लिए एक आदेश निकाला गया है। बता दें, विभागीय स्तर पर एक पत्र के माध्यम से कहा गया है कि सभी स्कूल मिड डे मील से जुड़ी खाद्यान्न की खाली बोरियां इकट्ठा करें और उसे बेचने की व्यवस्था करें। इस फरमान के आने के बाद झारखंड के सरकारी शिक्षकों में काफ़ी आक्रोश है। दरअसल अब इन शिक्षकों को जब से मिड डे मील चालू किया गया है तब से अब तक के तमाम बोरियों को इकट्ठा करना है। छठ पर्व को लेकर झारखंड में दस व ग्यारह नवंबर को छुट्टी। महापर्व छठ को लेकर झारखंड की हेमंत सरकार ने ग्यारह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को अवकाश घोषित की है। पूर्व के आदेश में आंशिक संशोधन करते हुए सरकार ने गुरुवार को एन आई एक्ट के तहत सार्वजनिक अवकाश की घोषणा की है। इस दिन राज्य सरकार के कार्यालय के अलावा बैंक व केंद्र सरकार के कार्यालय आदि बंद रहेंगे। इससे पहले राज्य सरकार ने एन आई एक्ट के तहत दस नवंबर को भी छुट्टी घोषित की थी। इधर आंशिक संशोधन संबंधी अधिसूचना कार्मिक, प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग ने जारी कर दी है। बता दें, झारखंड सरकार के अवर सचिव वज्र माधव ने आदेश जारी कर कहा गया है कि छठ पर्व के मद्देनजर कार्यपालक आदेश के तहत घोषित अवकाश में आंशिक संशोधन किया गया है। पद्मश्री से सम्मानित हुए झारखंड के नागपुरी गीतकार मधु मंसूरी व छऊ गुरु शशधर आचार्य। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने सोमवार को नई दिल्ली में झारखंड की राजधानी रांची के नागपुरी गीतकार मधु मंसूरी हंसमुख और सरायकेला के छऊ गुरु शशधर आचार्य को पद्मश्री से सम्मानित किया। बता दें, दो हज़ार बीस में ही उन्हें पद्मश्री सम्मान से सम्मानित करने की घोषणा की गई थी। पद्मश्री अवार्ड प्राप्त करने के बाद मधु मंसूरी हंसमुख ने बातचीत में कहा कि वे यह सम्मान झारखंड के श्रोताओं को समर्पित करते हैं।
नौ नवंबर को झारखंड की छुटनी देवी पद्मश्री से होंगी सम्मानित। वर्ष दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस के लिए भारत का श्रेष्ठ सम्मान पद्मश्री झारखंड के तीन हस्तियों को मिल रहा है। बता दें, इसमें नागपुरी गीतों के रचयिता व गायक मधु मंसूरी हसमुख और छऊ नृत्य के गुरु शशधर आचार्य को वर्ष दो हज़ार बीस के लिए सोमवार को पद्मश्री से सम्मानित किया गया। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के हाथों यह सम्मान प्राप्त हुआ। वहीं वर्ष दो हज़ार इक्कीस के लिए डायन कुप्रथा के खिलाफ आवाज़ बुलंद करने वाली छुटनी देवी नौ नवंबर को पद्मश्री सम्मान से सम्मानित होंगी। पहले अर्घ के दिन सुबह आठ बजे से रात के ग्यारह बजे तक शहर में भारी वाहन प्रवेश पर रोक। छठ पर्व को लेकर दस और ग्यारह नवंबर को राजधानी की यातायात व्यवस्था बदली रहेगी। शहर में दस नवंबर की सुबह आठ बजे से रात ग्यारह बजे तक और ग्यारह नवंबर को दोपहर बाद दो बजे से रात दस बजे तक शहरी इलाके में बड़े भारी व्यावसायिक वाहनों का प्रवेश वर्जित रहेगा। बता दें, इस दौरान भारी वाहन पिस्का मोड़ से हजारीबाग रोड होते हुए पिस्का मोड़ तक पहुंचने वाले सभी भारी वाहन रिंग रोड के जरिए ला यूनिवर्सिटी और I T B P camp होकर निकलेंगे। झारखंड में पंचायत चुनाव को लेकर लातेहार में टाना भगतों का विरोध। झारखंड में होने वाले त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव का टाना भगत विरोध कर रहे हैं। लातेहार समाहरणालय के समक्ष एक दिवसीय धरना प्रदर्शन किया। वहीं इसके विरोध में रैली भी निकाली गई। अपनी मांगों के संबंध में टाना भगतों ने लातेहार डी सी को ज्ञापन भी सौंपा। बता दें, अखिल भारतीय टाना भगत कमेटी लातेहार की ओर से पंचायत चुनाव के विरोध में टाना भगतों ने स्थानीय बाजार टांड से रैली निकाली। टाना भगत रैली में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव रद्द करो, झारखंड सरकार होश में आओ, आदिवासी व टाना भगतों का शोषण बंद करो आदि का नारा लगा रहे थे। रैली शहर के मुख्य पथ होते हुए समाहरणालय परिसर पहुंची और एक सभा में तब्दील हो गई। रांची में उन्नीस को होने वाले टी ट्वेंटी मैच का टिकट नौ सौ से नौ हज़ार तक। भारत न्यूजीलैंड के बीच उन्नीस नवंबर को जेएससीए स्टेडियम में होने वाले टी ट्वेंटी मुकाबले के टिकटों की कीमत तय कर दी गई है। बता दें, झारखंड राज्य क्रिकेट एसोसिएशन की मैनेजमेंट कमेटी की बैठक में टिकटों का दर तय की गई। सबसे कम मूल्य का टिकट का दर नौ सौ रुपये तथा सबसे अधिक नौ हज़ार होगा। इस बार टिकट का मूल्य नौ सौ, बारह सौ, चौदह सौ, सत्रह सौ, अठारह सौ, चार हज़ार, पाँच हज़ार, पचपन सौ और नौ हज़ार तय किया गया है। रविवार को बैठक में निर्णय लिया गया कि स्टेडियम में कोविड वैक्सीनेशन का दोनों डोज लेने वाले या पंद्रह नवंबर के बाद का R T P C R negative report लाने वाले को ही स्टेडियम में एंट्री दी जाएगी।
पेट्रोल डीजल की वैट कम करने को लेकर सुप्रियो से मिला पेट्रोलियम डीलर्स। झारखंड में डीजल पेट्रोल पर वैट दर कम करने की मांग को लेकर सोमवार को झारखंड पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन का प्रतिनिधिमंडल झारखंड मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य से मुलाकात की। उन्हें वैट कम करने से संबंधित मांग पत्र सौंपा गया। मौके पर एसोसिएशन के अध्यक्ष अशोक सिंह ने कहा कि सरकार अगर पाँच प्रतिशत वैट कम कर दे तो आम लोगों के साथ व्यापारियों को लाभ होगा। साथ ही सरकार के राजस्व में भी छह सौ करोड़ की सालाना वृद्धि होगी। रांची में तीन नक्सलियों ने किया सरेंडर, बारह को महाराज प्रमाणिक करेगा आत्मसमर्पण। एक करोड़ के इनामी माओवादी सेंट्रल कमेटी मेंबर हार्डकोर नक्सली अनल दाग के मारक दस्ते का सदस्य सूरज मुंडा, उसकी पत्नी गीता और एरिया कमांडर बैलून सरदार ने सोमवार को रांची में पुलिस पदाधिकारियों के समक्ष सरेंडर कर दिया। बता दें, रांची रेंज के आईजी एवी होमकर के समक्ष तीनों नक्सलियों ने सरेंडर किया। इस मौके पर कई पुलिस पदाधिकारी मौजूद थे। सूत्रों की माने तो बारह नवंबर को माओवादी जोनल कमांडर और दस लाख के इनामी नक्सली महाराज प्रमाणिक भी सरेंडर करेगा। निवेश के नाम पर भी हो सकती है ठगी, गृह मंत्रालय ने किया झारखंड को सतर्क। आज के दौर में निवेश के तौर पर स्टॉक मार्केट बेहतर विकल्प के तौर पर उभरा है। ऐसे में साइबर ठग इसका भी फायदा उठाने की तैयारी में है। इसका खुलासा करते हुए केंद्रीय गृह मंत्रालय की Indian cyber crime coordination centre threat analysis unit ने रिपोर्ट तैयार की है। बता दें, स्टॉक मार्केट में निवेश पर अत्यधिक मुनाफा कमाने का झांसा देकर साइबर अपराधी लोगों को ठगी कर सकते हैं। यूनिट ने इससे जुड़ी रिपोर्ट भेजकर झारखंड पुलिस को सतर्क किया है। इसके बाद सी I D मुख्यालय ने सभी जिले के एस पी को इसकी सूचना देते हुए आवश्यक कार्रवाई का निर्देश दिया है। कस्तूरबा स्कूल के स्टाफ का छलका दर्द। झारखंड शिक्षा परियोजना के तहत संचालित दस कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालयों के दर्जनों शिक्षक शिक्षकेतर कर्मियों को छह महीने से मानदेय नहीं मिला है। बता दें, दशहरा एवं दीपावली में इन्हें मानदेय नहीं मिला। सभी को महापर्व छठ मनाने की चिंता सता रही है। कई शिक्षक संगठनों ने प्रभारी डी ई ओ से त्यौहार को देखते हुए अविलंब मानदेय भुगतान करने की मांग की है। बता दें, झारखंड शिक्षा परियोजना को सालाना सौ करोड़ से अधिक का बजट मिलता है। इसके बाद भी समय पर मानदेय नहीं मिलने से कर्मियों ने चिंता जाहिर की है।
एक छात्र के दो दो रजिस्ट्रेशन मामले में जैक ने स्कूलों को भेजी नोटिस। पूर्वी सिंहभूम जिले में एक ही विद्यार्थी का दो दो स्थानों पर एडमिशन व रजिस्ट्रेशन के मामले में झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने स्कूल व कॉलेजों को नोटिस भेजकर स्थिति स्पष्ट करने को कहा है। बता दें, जैक ने गड़बड़ी वाले स्कूल और कॉलेजों को भेजी नोटिस में बताया है कि किस छात्र ने किस स्कूल व कॉलेज से अपना रजिस्ट्रेशन करवाया है, जो नियमानुकूल नहीं है, ऐसे सभी रजिस्ट्रेशन को रोक कर रखा गया है। जैक ने संबंधित विद्यार्थी की नामांकन पूंजी, नामांकन आवेदन पत्र, विद्यालय परित्याग प्रमाण पत्र के साथ ही उपस्थिति पंजी एक सप्ताह में भेजने का निर्देश दिया है। गिरिडीह जेल ब्रेक में शामिल नक्सली मनोज मरांडी अरेस्ट। चकाई पुलिस और सी आर पी एफ ने लंबे समय से फरार चल रहे हार्डकोर नक्सली मनोज मरांडी को गिरफ्तार किया है। वर्ष दो हज़ार बारह में गिरिडीह में हुई जेल ब्रेक कांड में भी वह शामिल था। बता दें, गिरफ्तारी की पुष्टि जमुई के ए एस पी सुधांशु कुमार ने की। उन्होंने बताया कि चकाई थाना क्षेत्र के गोविंदपुर गांव निवासी हार्डकोर नक्सली मनोज मरांडी उर्फ प्रदीप मरांडी उर्फ अरुण संथाल उर्फ प्रताप मरांडी पिता बबुआ मरांडी लंबे समय से नक्सली संगठन भाकपा माओवादी से जुड़ा हुआ। नेतरहाट आवासीय विद्यालय प्रवेश परीक्षा का बदला पैटर्न। नेतरहाट आवासीय विद्यालय प्रवेश परीक्षा के पैटर्न में बदलाव किया गया है। अब एक ही परीक्षा सौ अंक की होगी। बता दें, वर्ष दो हज़ार बीस तक नामांकन के लिए ली जाने वाली प्रवेश परीक्षा दो सौ अंक की होती थी। नेतरहाट विद्यालय प्रबंधन ने इसे लेकर पत्र जारी किया है। नए पैटर्न में पाँच विषयों की परीक्षा होगी। हर विषय से बीस बीस अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। सहायक प्राध्यापकों की नियुक्ति में एक जुलाई दो हज़ार तेईस तक पी एच डी अनिवार्य नहीं। राज्य के विद्यालयों में सहायक प्राध्यापक के पदों पर होने वाली नियुक्ति में फिलहाल पी एच डी की योग्यता अनिवार्य नहीं होगी। बता दें, नेट उत्तीर्ण वैसे अभ्यर्थी जो पी एच डी नहीं कर सके हैं वे भी इस पद पर नियुक्त हो सकेंगे। सहायक प्राध्यापकों की नियुक्ति में पी एच डी की अनिवार्यता की यह छूट एक जुलाई दो हज़ार तेईस तक लागू कर दी गई है। स्वच्छ भारत मिशन के कर्मचारियों का धरना शुरू। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण अनुबंध कर्मचारी महासंघ झारखंड के बैनर तले राज्य के सभी पेयजल एवं स्वच्छता विभाग प्रमंडल कार्यालय के समक्ष स्वच्छ भारत मिशन में कार्यरत कर्मियों ने सोमवार को धरना दिया। स्वच्छ भारत मिशन फेज टू में समायोजित नहीं करने के विरोध में धरना प्रदर्शन शुरू किया, जो ग्यारह नवंबर तक जारी रहेगा।
टीकाकरण के लिए पंचायतों में लगेगा कैंप। रांची जिले की दो सौ बानवे पंचायतों में पंद्रह नवंबर से अट्ठाईस दिसंबर तक स्वास्थ्य जांच शिविर और वैक्सीनेशन कैंप लगाया जाएगा। पंद्रह नवंबर से अट्ठाईस दिसंबर के बीच कुल तैंतालीस दिनों में सभी पंचायतों में कैंप का आयोजन किया जाएगा। बता दें, एक दिन में कुल पाँच पंचायतों में कैंप का आयोजन होगा। इस बीच सिर्फ क्रिसमस के दिन ही छुट्टी रहेगी। सिमडेगा के कुरडेगा में एक ही परिवार से मिले दो संक्रमित। झारखंड के सिमडेगा जिला अंतर्गत कुरडेग प्रखंड में सोमवार को कोरोना जांच में सात वर्षीय बच्चा व उसकी मां कोरोना पॉजिटिव मिली है। बता दें, कुरडेग थाना परिसर में कोरोना जांच शिविर का आयोजन किया गया था। उड़ीसा की ओर से एक महिला अपने बच्चे को लेकर आ रही थी। जांच शिविर के पास उसे रोककर जांच किया गया। जांच में दोनों का रैपिड किट में पॉजिटिव रिपोर्ट मिला। आंदोलनकारी मोर्चा का सम्मेलन तेरह नवंबर को। झारखंड आंदोलनकारी मोर्चा केंद्रीय समिति की बैठक सोमवार को हुई, जिसमें आगामी तेरह नवंबर को रांची प्रेस क्लब में एक दिवसीय सम्मेलन करने का निर्णय लिया गया। बता दें, मोर्चा के केंद्रीय संयोजक मुमताज अहमद खान ने जानकारी दी कि सम्मेलन में राज्य सरकार के मंत्री, विधायक एवं आंदोलनकारी भाग लेंगे। पलामू पुलिस ने नक्सली को किया गिरफ्तार। पलामू पुलिस ने सोमवार को भाकपा माओवादी संगठन के सक्रिय नक्सली धर्मेंद्र कुमार को गिरफ्तार किया है। बता दें, गिरफ्तार नक्सली हरिहरगंज के तुरी गांव निवासी बंसी यादव का पुत्र बताया गया है। उस पर हरिहरगंज के पुराना बस स्टैंड के करीब निजी आवास में बने वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस में भाजपा कार्यालय को उड़ाने का आरोप है।
आवश्यक सूचना, दिन भर की तमाम खबर को जानने के लिए शाम पाँच बजे संध्या समाचार अपलोड किया जाता है, जिसे देखना ना भूले।
धन्यवाद।
साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूले। धन्यवाद।